दोस्तो टमाटर की कीमत आसमान छू रही है आप चाहे न्यूस चैनल उठा के देख लो चाहे अकबार उठा के देख लो हर जगह आपको टमाटर सुर्खियों में दिखाई देगा और इस महंगाई को देखते हुए कुछ किसान हमारे चाहते हैं कि वो भी टमाटर की खेती कर और एक अच्छा मुनाफ़ा अपने खेत से लें जिसके लिए आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं और इस वीडियो में हम कुछ ऐसी प्रमुख और उन्नत किस्मों के बारे में बात करेंगे जिनको आप साल में कभी भी बताय अनुसार लगाएंगे तो एक अच्छ भी हम लगा सकते हैं अपने खेत में तो आज हम ऐसे ही मुखे तीन वेराइटियों के बारे में बात करने जा रहे हैं जिनको आप बरसात के मौसम में लगाएंगे भेंकर उत्पादन और भेंकर मुनाफ़ा अपने खेत से कमा पाएंगे और वीडियो में आगे बढ़ने से सुरक्षित रहेगी, खराब नहीं होगी, गलन सडन की सिकायत नहीं आएगी, फंगस की सिकायत नहीं आएगी, तो बढ़ते हैं आगे, तो इसमें जो पहली किस्म है वो है नामधारी सीड्स कंपनी की 426, इस वेराइटी को आप पौधार ओपन करने के बाद, 60-70 दिन में पहली तोड़ाई आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगी, और इसकी जो फल का वजन है वो 120 से लेके 130 ग्राम तक जाता है, और उत्पादन की अगर बात करें, प्रती एकर इसका उत्पादन 500 से 700 कॉंटल तक जाता है, और मुल्या के हिसाब से आप देख सकते हैं कितना पारण शमता है, वो बहुत ही अच्छी मानी गई है, लंबे समय तक इसका बंडारण किया जा सकता है, और इसका जो एवरेज बजन होता है टमाटर का, वो 80 से लेके 100 ग्राम तक है, और प्रती एकर उत्पादन की अगर बात करें, तो वो 200 से लेके 400 कॉंटल तक का प्रती इकर का उत्पादन एवरेज इस बीज से लिया जा सकता है, और जो तीसरी किस्म आती है किसान भाईयों, वो है नेन हम्स कंपनी की US 440, इसके अंतरगत जो फल आपका होगा, वो 60 से लेकर 90 ग्राम उसका एवरेज बजन होता है, पलस इसकी भी भंढ़न शमता बहुत अधि जाता है केट से, तो किसान भाईयों, वैसे तो हमारी बताई गई तीनों किस में ही उत्तम हैं, उच्च क्वाल्टी की हैं, और बढ़िया प्रोडक्शन देने वाली हैं, लेकिन हमारा जो सुझाव है, अगर आप बरसाद के मौसम में ये फसल लगाना चाहते हैं, तो हम ज बरसाद के समय में लगाने से पहले एक जरूरी बात का आपको ध्यान रखना है, वो ये है कि आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा इंवेस्ट करके खेत में बैड बनाकर और मल्चिंग लगाकर अगर आप टमाटर की खेती करना स्टार्ट करते हैं, तो ये बहुत ही अच्छा ह खेती के लिए, क्योंकि जब आपका टमाटर बड़ा होगा, तो फल आपका डारेक्ट मिट्टी से टच नहीं होगा, बरसाद के टाइम पे गलन सडन और फंगस की जो सिगायते आती हैं, अगर ये मिट्टी से दूर रहेगा, तो वो नहीं होगा, आपका टमाटर बिलकुल तीन किसमें, जिनके साथ आप टमाटर की खेती स्टार्ट कर सकते हैं, तो आज की वीडियो में बस इतना ही, आपको अगर किसी additional information की जरुरत है, तो वो हमें comment section में पूछ सकते हैं, तो मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में एक अच्छी और सच्छी information के साथ, तब तक के लिए रम-रम, जय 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 किसान, भरत मता कीजे